तो hey hello guys, trading live के एक और वीडियो में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताऊंगा कि Stoploss क्या होता है और Stoploss को क्यों लगाया जाता है और Stoploss को ट्रेल कैसे किया जाता है। तो सबसे पहले बताता हूँ कि Stoploss क्या होता है। आप अगर option buying करते हैं, जैसे कि nifty 50, bank nifty या फिन निफ्टी में अगर आप ट्रेड करते हैं, तो फिर मान लो आपने पचास रुपए का प्रीमियम खरीदा है, ठीक है, आपको मिनिमम मान लो फिफ्टी खरीदने पड़ रहे हैं, तो आपका कॉस्ट बैठ रहा है ढाई हज़ार रुपए का। अब Stoploss क्या होता है? Stoploss एक फंक्शन है जो आपको बड़े लॉस होने से बचा लेता है, ठीक है। मान लो आपने ढाई हज़ार रुपए का खरीदा है और आज को एक्सपायरी का दिन है। एक्सपायरी के दिन में क्या होता है, कभी-कभी ऑप्शंस की वैल्यू ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव में जाके ख़त्म होती है। मतलब पचास रुपए का जो आपने ऑप्शन बाय किया है वो at the end of the day आपका ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव का बिकेगा, मतलब आपके ढाई हज़ार रुपये सिर्फ पाँच रुपये बच जाएंगे। तो ये हो गया two four nine five rupees का लॉस, जो कि एक बहुत बड़ा लॉस है। तो इस क्षेत्र में हम लोग Stoploss लगाते हैं। Stoploss हमारे लॉसेस को मिनिमाइज करने में हेल्प कर देता है, हमारे कैपिटल को सेव करता है। तो Stoploss क्या होता है आशा करता हूँ आपको समझ आ गया होगा। और stoploss trailing क्या होता है वो बताता हूँ। मान लो मैंने पचास रुपए का एक स्टॉक बाई किया था और आ, मैंने Stoploss लगाया था फोर्टी फाइव रुपीज़ का, मैंने पाँच रुपए का रिस्क लिया था। अब मेरा risk is to reward ratio था टू एक्स का, मतलब पाँच रुपए में दस रुपए का मेरा रिस्क था। तो जैसे ही मार्केट प्राइस उस स्टॉक का पचास से मान लो सिक्सटी, सिक्सटी फाइव पे चला गया, तो अब मैं अपना जो मैंने फोर्टी फाइव रुपीज़ का Stoploss लगाया था, पाँच रुपए का लॉस लेने का डिसीजन लिया था, उसको मैं अब ऊपर ट्रेल करके सिक्सटी रुपीज़ का कर दूंगा मॉडिफाई करके, ठीक है। तो अब क्या होगा, मान लो मार्केट नीचे भी आता है, कितना भी नीचे आए, सिक्सटी रुपीज़ में मैं अपना टू एक्स का टारगेट बुक करके ही अपने मार्केट से एग्जिट करूंगा। तो ये होता है Stop loss trailing. अब मान लो सिक्सटी से वो सेवेंटी, एट्टी तक चला गया, तो आपको फिर सिक्सटी नहीं रखना है, फिर आपको सिक्सटी को सेवेंटी, सेवेंटी फाइव ऐसा कर देना है। तो इससे क्या होगा, आपका जो रिस्क होगा वो मिनिमाइज तो हो ही चुका है, उसके साथ साथ आपका रिवॉर्ड इंक्रीज हो रहा है। तो इसको कहते हैं Stop loss trailing. को I section में एक वीडियो मिल जाएगा, वहां पे मैंने ग्रो ऐप में Stoploss लगाना और Stoploss को कैसे ट्रेल किया जाता है वो दोनों चीजें मैंने बताई है, तो चेक कीजिए।